तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर एट यानी कि आठवें चैप्टर के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कंप्लीट करने वाले हैं। जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आठवें चैप्टर से बन सकता था उन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को तैयार की हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा वी है, यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो कि आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक कंफ्यूजन मैं आप लोगों का क्लियर कर दूं, जो कि लगभग स्टूडेंट के साथ देखने को मिल रहा है। उन लोगों को लग रहा है कि ट्वेल्थ क्लास के जो ये उर्दू का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है ना, इसका वीडियो अपलोड हो ही नहीं रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। हर रोज़ आप लोगों का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो अपलोड हो रहा है, ठीक है। ऐसा कंफ्यूजन इसलिए देखने को मिल रहा है ना क्योंकि सभी वीडियो का थंबनेल एक ही जैसा है। पार्ट एट है ये, पार्ट एट का थंबनेल बिल्कुल पार्ट वन की तरह है और इसीलिए कंफ्यूजन हो जा रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट को ऐसा लग रहा है कि नहीं पार्ट एट जो है ना ये पार्ट वन ही है, उनको ऐसा ही लग रहा है। आप लोग देख सकते हैं पार्ट वन का थंबनेल, पार्ट टू का thumbnail, part three, part four, part five, part six, सभी वीडियो का थंबनेल एक ही जैसा है। लेकिन ध्यान दीजिए हैशटैग चेंज हुआ है। अगर पार्ट वन का वीडियो है तो हैशटैग वन लिखा हुआ है, पार्ट टू का वीडियो है तो हैशटैग टू, पार्ट थ्री है तो हैशटैग थ्री, पार्ट फोर है तो हैशटैग फोर, और ये पार्ट एट है, यानी कि इस वीडियो के थंबनेल पर आप लोगों को हैशटैग एट लिखा हुआ दिखाई देगा, ठीक है। तो सभी वीडियो का थंबनेल एक ही जैसा है, बस हैशटैग चेंज है। तो इस तरह आप लोग पहचान सकते हैं कि कौन सा वीडियो कौन सा पार्ट है हैशटैग देखकर। अभी पार्ट नाइन अपलोड होगा इसके बाद, तो उस वीडियो के थंबनेल पर आप लोग को हैशटैग नाइन लिखा हुआ दिखाई देगा, क्योंकि हम लोग का टारगेट फिक्स हो चुका है ना कि 90 प्लस लाना है, टारगेट फिक्स करके चल रहा है और इसीलिए हर वीडियो का थंबनेल एक ही जैसा है। हैशटैग चेंज है, पार्ट वन है तो हैशटैग वन, पार्ट टू है तो हैशटैग टू, पार्ट थ्री है तो हैशटैग थ्री, ठीक। तो ये कंफ्यूजन लगभग स्टूडेंट के साथ देखने को मिल रहा था, उन लोगों को समझ में ही नहीं आ रहा था कि पार्ट वन है कि कौन सा है, ठीक। तो आप लोग थोड़ी हेल्प करें, आप लोग शेयर कर दें अपने आस पड़ोस जितने भी पढ़ने वाले हैं स्टूडेंट, ट्वेल्थ क्लास की जो तैयारी कर रहे हैं, आप अपने दोस्तों या फिर भाइयों बहनों, आस पड़ोस पड़ोसी के पास जितना ज़्यादा रिश्तेदार है आप लोगों के, उनके पास शेयर कर दें ताकि सभी लोगों को ये मालूम चल जाए कि ये सीरीज चल रहा है और चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का वीडियो अपलोड हो ही रहा है। तो I think आप लोग का सारा कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से देखना है। सबसे पहले आप लोग अपने हिसाब से सोच समझ कर आंसर दीजिएगा, फिर आप लोग मेरे आंसर से मिला लीजिएगा कि आप लोग का कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही हुआ है, और लास्ट में आप लोग अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए, ठीक। तो चलिए हर एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को ध्यान से देखना है, समझना है और उसके साथ उसका सही आंसर याद करते चलना है, ठीक। तो चलिए,
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है और देखिए यहाँ पर चैप्टर का नाम लिखा हुआ है प्रॉमिस, ठीक। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि अफसाना प्रॉमिस के अफसाना निगार कौन है, यानी कि जो चैप्टर है प्रॉमिस ये क्या है, अफसाना यानी कि कहानी है। तो इस कहानी के लिखने वाले कौन है, अफसाना निगार कौन है, यही आप लोगों को बताना है। तो चलिए फटाफट ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए में है वज़ीर आगा, बी में है अहमद जमाल पाशा, सी में है जिलानी बानो और डी में है सलाम बिन रज़ाक। तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number C, Jilani Bano.
इस चैप्टर के जो राइटर है वो एक औरत है, खातून है, जिनका नाम है जिलानी बानो। अफसाना निगार कौन है? Jilani Bano. Option number C is right answer. आगे बढ़ते हैं, दूसरा सवाल है कि जिलानी बानो की पैदाइश कहाँ हुई? ठीक, तो ऑप्शन ए में है हैदराबाद, बी में है लाहौर, सी में है लुधियाना और डी में है बदायूँ। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, बदायूँ में इनकी पैदाइश हुई थी जिलानी बानो की। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पिछला साल मतलब लगभग दो तीन साल गैप करके ये सवाल आप लोगों का पूछता ही पूछता है, तो ये क्वेश्चन आप लोगों का इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जिलानी बानो की पैदाइश बदायूँ में ऑप्शन में दिया रहता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है कि अम्मो कितने बरसों से बिस्तर अलालत पर पड़ी हुई थी? अम्मो जो है, अम, आम्मो हो गया है, सॉरी अम्मो सिर्फ इस तरह रहेगा, ये गलत टाइप हो गया, इस तरह नहीं रहेगा। किस तरह लिखा जाएगा यहाँ पर? ये इस तरह नहीं रहेगा, यहाँ पर ऐसे अम्मो लिखा जाएगा। अम्मो कितने वर्षों से बिस्तर अलालत पर पड़ी हुई थी? तो ये आप लोग को मालूम होगा, दो वर्षों से, दो सालों से वो बिस्तर पर पड़ी हुई थी और पूरा उनका कैंसर जो है ना पूरे शरीर में फैल गया था। देखिए अगला क्वेश्चन वही है कि कैंसर का मर्ज, एक मिनट, हाँ, चार नंबर सवाल है कि कैंसर का मर्ज किसके सारे बदन में फैल गया था? वो थी अम्मो। अम्मो के पूरे शरीर में कैंसर का जो बीमारी था पूरी तरीके से शरीर में फैल गया था। ठीक, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। सवाल है कि जिलानी बानो की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है बारह जुलाई, ये बारह इधर आ जाएगा, बारह जुलाई उन्नीस सौ चौंतीस। बी में है तेरह जुलाई उन्नीस सौ पैंतीस, सी में है चौदह जुलाई उन्नीस सौ छत्तीस और डी में है पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, चौदह जुलाई उन्नीस सौ छत्तीस। याद रखिएगा जिलानी बानो की पैदाइश हुई थी चौदह जुलाई उन्नीस सौ छत्तीस को। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला सवाल है सवाल नंबर सिक्स कि अफसाना प्रॉमिस का मरकज़ी किरदार कौन है? ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ जब चैप्टर पढ़ा रही थी, बहुत ही अच्छे तरीके से इस कहानी को मैं आप लोग को समझाई थी। ठीक, अगर आप लोग पढ़े हैं चैप्टर तो बस सारा क्वेश्चन आप लोग खुद से एकदम आसानी से दे पाएंगे। ठीक है, तो अफसाना प्रॉमिस ये जो कहानी है इसका मरकज़ी किरदार, मेन कैरेक्टर कौन है जिस पर ये कहानी लिखी गई है? तो देखिए ऑप्शन ए में है हमीद, बी में है अम्मो, सी में है रशीद और डी में है जमशेद। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? सही ऑप्शन, इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, अम्मो। अफसाना प्रॉमिस का मरकज़ी किरदार, मेन कैरेक्टर है अम्मो, जिस पर ये कहानी लिखी गई रहती है। आगे बढ़ते हैं, सात नंबर सवाल है कि जिलानी बानो के वालिद का नाम क्या था, यानी कि उनके पिताजी का क्या नाम था? ऑप्शन ए में है नज़फ़ अली, बी में है शजात शुजात हुसैन, सी में है अल्लामा हैरत बदायूनी और डी में है ख्वाजा ग़ुलाम हसन। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर सी, अल्लामा हैरत बदायूनी। ये भी आप लोगों को मालूम होगा जब आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे तो। ठीक, ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, जिलानी बानो की तालीम कहाँ तक है? जिलानी बानो कहाँ तक पढ़ाई की थी?
ऑप्शन ए में है मैट्रिक तक, बी में है इंटर तक, सी में है बीए और डी में है एमए तक। तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एमए तक जिलानी बानो की तालीम हुई थी, तालीम हासिल की थी, एमए तक पढ़ाई की थी। ठीक, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि जिलानी बानो शायरी किस नाम से की? शेर व शायरी शुरुआत में जिलानी बानो करती थी, लिखती थी, तो किस नाम से लिखती थी? तो देखिए ऑप्शन ए में अल्लामा बदायूनी, बी में है जिलानी बानो, सी में है सबा बदायूनी और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब आप लोग को मालूम होगा, ये भी मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि जिलानी बानो शायरी जो है ना, शुरुआत में शेर व शायरी सबा बदायूनी के नाम से करती थी। तो ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं, दस नंबर सवाल है कि जिलानी बानो अफसाना निगार के अलावा और क्या थी? क्या वो एक नाविल निगार थी, कि मजमून निगार थी, कि इंशाइया निगार थी, कि खाका निगार थी? ये आप लोगों को बताना है। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? Option number A, Jilani Bano अफसाना निगार के अलावा एक नाविल निगार थी। तो option number A is right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि ख्वाजा बी कौन थी? ऑप्शन ए में है डॉक्टर, बी में है नौकराने, एक मिनट यहाँ पर नौकराने नहीं नौकरानी होगा, ऐसे लिखा जाएगा नौकरानी, नौकरानी, ठीक। सी में है इंस्पेक्टर और डी में है ऑफिसर। तो इसका सही जवाब आप लोगों को मालूम होगा, ये तो बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी नौकरानी। ख्वाजा भी नौकरानी रहती है जो कि अम्मो के घर पर अम्मो के चारों बेटे मिलकर उस नौकरानी को रखे रहते हैं ताकि सारा घर का काम करे वो ख्वाजा भी। तो नौकरानी का नाम ख्वाजा भी रहता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि उन्होंने अपने बेटों से क्या प्रॉमिस लिया था। वो जो अम्मो थी, यहाँ पर अम्मो होना चाहिए, ठीक, एक मिनट, हाँ यहाँ पर अम्मो लिखा जाना चाहिए। अम्मो ने अपने बेटों से क्या प्रॉमिस लिया था? तो देखिए ऑप्शन ए में है ज़िंदगी इंजॉय करने का, बी में है जनाजा उठाने का, सी में है घर पर रहने का और डी में है कोई नहीं। तो ये भी आप लोगों का आंसर मालूम होगा। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, जनाजा उठाने का। अम्मो जो है ना अपने चारों बेटों से प्रॉमिस ली रहती है कि जब उसकी मौत हो जाए, अम्मो की मौत हो जाए, तो उसके चारों बेटे मिलकर जनाजा उठाए और चारों बेटे मिलकर चार कंधे दें, ठीक। तो option number B is right answer. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि जिलानी बानो की शादी डॉक्टर अनवर से कब हुई कब हुई? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ सत्तावन, बी में है उन्नीस सौ अट्ठावन, सी में है उन्नीस सौ उनसठ और डी में है उन्नीस सौ साठ। तो इसका सही जवाब क्या होगा? बहुत ही ज़्यादा आसान है, इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ उनसठ। आगे है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कि दर्ज ज़ैल में कौन जिलानी बानो का लिखा हुआ अफसानवी मजमुआ नहीं है। अफसानवी मजमुआ, यहाँ पर अफसाना लिखा, अफसानवी ऐसे लिखा जाएगा, अफसानवी और मजमू है, यानी कि कहानी का किताब नहीं है। यही आप लोगों को बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें जिलानी बानो का लिखा हुआ किताब नहीं है। ठीक, तो ऑप्शन देखिए फटाफट हम लोग देखते हैं। ऑप्शन ए में है रोशनी के मीनार, बी में है रात के मुसाफिर, सी में है अपनी नगरिया और डी में है पराया घर। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अपनी नगरिया। ये जो किताब है इसको जिलानी बानो द्वारा नहीं लिखा गया है। बाकी रोशनी के मीनार ये भी किताब जिलानी बानो लिखी है, रात के मुसाफिर ये भी कहानी का किताब जिलानी बानो द्वारा लिखा गया है, पराया घर भी जिलानी बानो द्वारा लिखा गया है, लेकिन अपनी नगरिया जिलानी बानो द्वारा नहीं लिखा गया है। तो option number C is your right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि जिलानी बानो की नाविल है। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि कौन सा जिलानी बानो द्वारा नाविल लिखा गया है। ऑप्शन ए में है ईवान गज़ल, बी में है बारिश संग, सी में है ए एंड बी दोनों, यानी कि ईवान गज़ल और बारिश संग दोनों, और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number C, A and B दोनों, यानी कि ईवान गज़ल और बारिश संग, ये दोनों नाविल जो है ना जिलानी बानो द्वारा लिखा गया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कि जिलानी बानो की बख्शी हुई, बख्शी नहीं लिखी हुई, यहाँ पर गलती से बख्शी लिखा गया है, ऐसे उर्दू टाइपिंग में गलती होते रहता है। ठीक है, तो जिलानी बानो की लिखी हुई नाविल्ट है। तो देखिए ऑप्शन ए में है नगमे का सफ़र, बी में है जुगनू और सितारे, सी में है ए एंड बी दोनों, यानी कि नगमे का सफ़र और जुगनू और सितारे दोनों, और डी में है इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी सही आंसर हो जाएगा option number C, A and B दोनों, नगमे का सफ़र और जुगनू और सितारे, दोनों नाविल्ट है जो कि जिलानी बानो द्वारा लिखा गया है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कि जिलानी बानो को कौन सा अवार्ड मिला? ऑप्शन ए में है मोदी गालिब अवार्ड, बी में है सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड, सी में है नकूस अवार्ड और डी में है सभी। ठीक है, सभी भी गलत लिखाया है, ऐसे रहेगा सभी, ठीक, सभी। ठीक, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सभी। Modi Ghalib award, Soviet land Nehru, Soviet land Nehru award, Naqqus award, ये तीनों अवार्ड जो है ना जिलानी बानो को मिला था। तो option number D is your right answer. आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन है कि अम्मो, अमूमी हो गया है यहाँ पर, अम्मू होना चाहिए। अम्मो यास, यासीन शरीफ पढ़िए और अल्लाह को याद कीजिए, यह बात किसने कही? ऑप्शन ए में है बड़ी बहू, बी में है छोटी बहू, सी में है जमशेद और डी में है रसीद। अम्मो यासीन शरीफ पढ़िए और अल्लाह को याद कीजिए, ये कही थी अम्मो की बड़ी बहू ने। Option number A is your right answer. ठीक, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की तरफ। सवाल है कि जमशेद अपने बीवी बच्चों के साथ कहाँ रहता था? ऑप्शन ए में है दिल्ली, बी में है अमेरिका, सी में है न्यूयॉर्क और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब आप लोगों को मालूम होगा, इसका सही जवाब है option number C New York. New York में जमशेद अपने बाल बीवी बच्चों के साथ रहता था। ठीक, आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर बीस कि जिलानी बानो के वालिद का नाम क्या था। एक मिनट, ये सवाल ऑलरेडी पूछा जा चुका है। हाँ, तो इसका आप लोगों को मालूम होगा अम्मा हैरत बदायूनी, ये एक बार पूछा जा चुका है, अगेन दोबारा आ गया है सवाल, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ तो आप लोगों को मालूम होगा जिलानी बानो के वालिद यानी कि पिताजी का नाम था अल्लामा हैरत बदायूनी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि अल्लामा हैरत बदायूनी उर्दू और फ़ारसी के शायर के अलावा और क्या थे। ऑप्शन ए में है डॉक्टर, बी में है इंजीनियर, सी में है आलिम दीन और डी में है वकील। तो इसका भी सही जवाब आप लोगों को मालूम होगा ऑप्शन नंबर सी आलिम दीन। अल्लामा हैरत बदायूनी जो कि जिलानी बानो के पिताजी थे, वो उर्दू फ़ारसी के शायर के अलावा वो एक आलिम दीन भी थे, यानी कि धार्मिक विद्वान भी थे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू है कि अम्मो के शौहर क्या थे, डॉक्टर थे कि इंजीनियर थे कि आलिम दीन थे कि वकील थे। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वकील थे। ठीक, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कि जमशेद न्यूयॉर्क में क्या था। क्या वो देखिए यहाँ पर ये सारा ऑप्शन ये नहीं रहेगा। जमशेद न्यूयॉर्क में क्या था, इंजीनियर था कि दोबारा ऑप्शन बी में भी इंजीनियर दिलाया गया है, कोई दिक्कत नहीं है। इसका सही जवाब डायरेक्ट मैं आप लोग को बता दे रही हूँ। जमशेद जो है ना वो न्यूयॉर्क में इंजीनियर था, याद रखिएगा, न्यूयॉर्क में engineer. Option number B is your right answer. आगे बढ़ते हैं, वहाँ पर गलत थोड़ा टाइप हो गया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि रशीद इंजीनियर था अमेरिका में कि न्यूयॉर्क में कि शिकागो में कि भारत में। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, आप लोग फटाफट बताएं। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अमेरिका में रशीद जो है ना वो इंजीनियर था और ये भी अपने बाल बीवी बच्चों के साथ अमेरिका में ही रहता था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव कि खुर्शीद डॉक्टर था अमेरिका में कि न्यूयॉर्क में कि शिकागो में कि भारत में। तो इसका भी आंसर आप लोगों को मालूम होगा। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, शिकागो में खुर्शीद डॉक्टर था और ये भी अपने बाल बीवी बच्चों के साथ शिकागो में ही रहता था। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कि हमीद भारत में क्या था, तो वो एक मिनिस्टर था, ये भी आप लोगों को मालूम होगा। तो option number A is right answer.
तो ये था चैप्टर नंबर एट का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगा और जो भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कराई करने में मज़ा आया, समझ में आया, तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए अभी तक लाइक नहीं किए तो, और चारों तरफ शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।